नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको बताएँगे पानी पीने के नियम, कब और कितनी मात्रा में पानी पीना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। अच्छी सेहत के लिए यूँ तो दिन भर में कम से कम आठ से नौ गिलास पानी पीना ज़रूरी है, लेकिन पानी पीते समय भी कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आयुर्वेद के अनुसार सुबह उठने से लेकर रात में सोने तक पानी पीने के कुछ नियम है जो सेहतमंद रहने के लिए ज़रूरी है। चलिए जानते हैं पानी पीने से जुड़े कुछ ऐसे नियम जो हर किसी को पता होने चाहिए। कब, कितना और कैसे पिएँ पानी। सुबह उठने के बाद खाली पेट एक गिलास पानी पीना चाहिए। भोजन करने के एक घंटा पहले एक गिलास पानी पीना चाहिए। दिन भर में ज़रूरी है कि आठ से नौ गिलास पानी पीना चाहिए। खड़े होकर पानी पीने से ज्वाइंट्स कमज़ोर होते हैं घूट घूट करके ही पानी पीना चाहिए। कब नहीं पीना चाहिए पानी। दोस्तों, गर्म भोजन, फल जैसे ककड़ी, खीरा, तरबूज और खरबूजा खाने के बाद कभी भी पानी नहीं पीना चाहिए। एक्सरसाइज करने के तुरंत बाद भी पानी नहीं पीना चाहिए क्योंकि इस दौरान शरीर का तापमान बदलता है। चिकने या तला हुआ भोजन करने के बाद भी पानी पीना सेहत के लिए हानिकारक होता है। इसके अलावा मूंगफली खाने के बाद भी पानी नहीं पीना चाहिए। गर्म दूध और चाय और धूप से आने के तुरंत बाद भी पानी पीना सेहत के लिए हानिकारक हो सकता है। कितना ज़रूरी है पानी? रोज़ाना सुबह खाली पेट पानी पीने से पाचन क्रिया दुरुस्त रहती है, जिससे आप कब्ज, एसिडिटी और पेट दर्द जैसी प्रॉब्लम से बचे रहते हैं। सुबह खाली पेट पानी पीने से स्किन, लीवर, किडनी और आंख से जुड़ी दिक्कतें दूर होती है। इसके अलावा शरीर को स्वस्थ रखने के लिए दिन भर में भरपूर पानी पीना भी ज़रूरी है। शोध के मुताबिक सिर दर्द के 90 प्रतिशत मामले शरीर में पानी की कमी के कारण होते हैं। ऐसे में बेहतर होगा कि आप दिन भर में कम से कम आठ से दस गिलास पानी ज़रूर पिएँ। पानी पीने से त्वचा में मौजूद विषैले टॉक्सिक निकल जाते हैं, साथ ही इससे त्वचा को नमी भी मिलती है, जिससे स्किन ग्लो करने लगती है। इतना ही नहीं, अगर आप भरपूर मात्रा में पानी पीते हैं तो इससे त्वचा संबंधी बीमारियाँ भी दूर रहेगी। पानी से विषैले तत्व पसीने और यूरिन के रास्ते शरीर से बाहर निकलता है, जिससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। इतना ही नहीं, इससे वज़न भी कंट्रोल में रहता है। थका या सुस्त महसूस कर रहे हैं तो पानी पिएँ। इससे रक्त में अधिक लाल रक्त कोशिकाओं के कारण अधिक ऑक्सीजन प्राप्त होता है और ऊर्जा मिलती है। आयुर्वेद के अनुसार पानी हमेशा घूंट घूंट कर कर पीना चाहिए। ऐसा इसलिए ज़रूरी है ताकि यह बॉडी के टेम्परेचर के मुताबिक शरीर में पहुँचे। सोने जाने से पहले पानी पीने की आदत बहुत अच्छी है। हर रोज बेड पर जाने से पहले एक गिलास पानी ज़रूर पिएँ। इससे हार्ट अटैक का खतरा कम होता है।
जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है, उन्हें नहाने के पहले एक गिलास पानी पीना चाहिए। इससे रक्तचाप कम करने में मदद मिलती है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने आपको बताया कि कब, कितना और कैसे पानी पीना चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए। अगर आपको ये वीडियो फ़ायदेमंद लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके ज़्यादा लोगों तक इस जानकारी को पहुँचाएँ। लाइक एंड कमेंट करके अपना फीडबैक भी दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Keep sharing and keep supporting us. हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.